आगया रिजल्ट क्लास 10th and 12th का इस नोटस में तो यही बोला जा रहा था कल यह नोटस बहुत वाइरल हो रहा था आपको बताया भी गया था जागरुक भी किया था कि यह एक फेक नोटस है आपका जो रिजल्ट है वो 1st माई को डिकलेर नहीं किया जाएगा यानि कि कल जो आपकी तारीक चली गई है उसको डिकलेर नहीं किया जाएगा यहाँ पर डॉक्टर सायम भरदवाज जी के साइन भी थे कंट्रोलर ऑफ एक्जामेनेशन के तो कोई बच्चा जिसके पास यह नोटस रिलीज हुआ होगा सब की सांस उखड गई होगी है ना इसमें साफसा बोला गया था कि यह डेकलरेशन ऑफ क्लास 10th का जो रिजल्ट ऐसे कितने सारे नोटसेस हर साल वाइरल होते हैं हर साल तो में वही हैना सुनने को मिलता है कि आज आरा रेजल्ट की बात करूँ उनको तो अब अवैर हो जाना चाहिए यार कि यह दसमी गक्षम में भी ऐसे ही हुआ था है ना काफी सारी मल्टपल डेट्स निकल के आ रही आपकी बट यहां पर आपको सरफ इतना बलीव करना है कि आपको इस जंगुल से बाहर निकलना है जो result है जिस time बोलते हैं जब तक भगवान नहीं चाहते हैं कुछ भी नहीं हो सकता है कुछ भी आपको आपकी किस्मत में जो लिखा हुआ जब time आना है मिल जाना है time से पहले कुछ भी नहीं मिलता है तो time से पहले result भी नहीं मिलेगा जितने भी मेरे class 10th वाले students हैं जो अब 11th में आए हैं वो focus करो हैना result आ जाएगा आपके papers बिटा ज़्यादा मुश्किल नहीं थे even की हैना जो marking है वो भी बहुत बढ़िया की गई है results भी बहुत बढ़िया आएंगे even की class 12th वालों की भी बात करो एक आदा paper बिटा मुश्किल आया था आपका physics का paper थोड़ा hard आया था बट सुनने में आ रहा है उसमें moderation policy and grace marks मिलेंगे so फिकर मत करो tension मतलो अपने आगे की goals की तरफ ध्यान दो दस्वी वालों को तो मैं specifically बोलूंगी अपनी class 11th का syllabus देखा आपने stream देखा आप कौन से choose करने वाले हैं आप science में non-medical में जाने वाले हैं medical में जाने वाले हैं आप commerce लेने वाले हैं आर्स लेने वाले हैं कुछ आपने सोचा आपने preparation बेटा स्टार्ट के रही हैं आपने सोचा कि मैं इस school को target कर रहा हूं मैं यहां पर जाने वाला हूं कई बच्चे class 11th में आके school change कर लेते हैं तो इन सब चीजों पर ध्यान लगाओ जाधा anxiety बेटा यह सेहत के लिए अच्छी नहीं है तुम्हें stress होगा और आजकल तो यार चाहें बुड़ा हो इनसान चाहें बच्चा हो आजकल तो यह anxiety वाली यार जो tension निने वाली बिमारी है न वो हर किसी को है तो मैं यह चाहती हूँ जितने भी बच्चे इस चैनल के साथ जुड़े हैं या जुड़ने वाले हैं जुड़ जाए बेटा इस चैनल को subscribe करिया अगर आप 10th to 11th moving student है या आप अभी 12th में भी हुए हैं या 12th pass out भी है तो आपके लिए यह चैनल बहुत ही useful रहने वाला है वीडियो सेक्शन में नीचे जाएए आप कॉमेंट करिये और इस वीडियो के नीचे कॉमेंट सेक्शन में जाएए कॉमेंट करिया आपको उस टाइप का वीडियो मिलेगा बाकि जो रिजल्ट से मिटा that are going to be declared approximately अगर हम बात करें यहां पर अगर हम थोड़ा सा चर्चा कर अगर हम बात करें यहां से 30-35 दिन का तो मिनिममम प्रोसेस रहता है तो आपका जो ब्रेकट निकल के आता है effective bracket मैं बोलूँगी that is from 6th मई to 15th मई this is the effective bracket जिसमें आपका result निकल के आएगा तो इस दिन के लिए आप आज से ही इंतजार मत करो आप जो आगे करने वाले हो उसके उपर ध्यान दो ठीके so this was a short video जिसमें मैं आपको बताना चाहती थी कि आप जादा stress मत लीजी जादा load मत लीजे result का result आ जाएगा ऐसे fake notices से बिटा दूर रही है है ना and मैं ये चीज़ बोलूँगी comment section में comment करके जरूर से बताना तुम कितना percentage expect कर रहे हो and मैं बार-बार तुम्हें एक चीज़ बोलती हूँ जो बच्चों की intuition होती है ना बहुत जादा strong होती है है ना so आप comment section में comment करके जरूर से बताना आपको क्या लगता है कि इन में से कौन सी rate में result आने वाला है ठीक है और जो भी class 10th या फिर 12th के students है अब मैं 12th की अगर मैं बात करूँ तो बटा आपकी जो mark sheet है उसमें यह बहुत जादा है ना आपको एक और stress आ रहा था कि CGPA में आएगा या percentage में आएगा तो अगर मैं previous year की mark sheet में बात करूँ उसमें theory, practical और full marks और बेटा यह grades लिखे आते हैं ठीक है तो अगर हम CGPA system में जाते हैं तो यहां पर लाग हुआ था, दसमी में जो बच्ची आयते हैं उनके लिए सबसे पहले CGPA system आया था I was the one, जिसको यह CGPA वाले system से phase करना पड़ा था, बट फिर भी मैं बोलूं कि उसमें भी tension लेनी की जूरत नहीं है अगर CGPA में भी आता है तो उसको आपको 9.5 से क्या करना है, multiply करना है जो भी आपके पास CGPA आ रहा है तो आपका बटा वो percentage में convert हो जाएगा तो जो भी respective competitive exams है जिसमें percentage में marks चाहिए तो आप उसमें percentage में भी marks calculate कर पाएगे ठीक है, यह rule मैंने आपको बताया था पहले भी फिर भी आपको load हो रहा है इस चीज़ का मतलो, ठीक है, अच्छा है का result मेरी दुआ तुम्हारे साथ है, मेरी blessings तुम्हारे साथ है हमेशा, आगे की तरफ बढ़ो if you are preparing for your C.U.T. examination, यह जो last के गिने चुने दिन है न बटा, अगर science domain के बात करूँ, तो 15 और 16 तरीकों आपको दो दिन में सारे के सारे paper wind up हो जाने है बटा, तो यह last के दिन सिर्फ और सिर्फ बटा, जो आ गयाने वाला exam है, यानि के C.U.T. उसके लिए prepare करो, उसके लिए बटा, हम आपके लिए एक grand master physics का लेकर मिलने वाले हैं, मैं अगर अब physics की बात करो तो मैं complete full syllabus बटा आपको इस upcoming Saturday को करवाने वाली हूँ, तो उस event में जुनना मत भूलेगा, सुभा 11 बजे से हमारा class चलेगा, जिसमें हम complete C.U.T. के लिए पूरा-कपूरा content revise कर रहे होंगे first chapter से 15 chapter, deleted topics, deleted chapters, सब कुछ cover कर रहे होंगे, and बिटा, अगर हम आरे साथ, आपको question practice में चुनना है so, इस batch की classes आज से start हो जाएंगी, first class आज मैं इस batch में लेने वाली हूँ, 3.30 PM पर, so बिटा, make sure that you are part of this batch ultimate question series आप इसमें जरूर से enroll कीजी, using the code Wi-Fi49, आपको ये 1,499 की बढ़ेगी, सिरफ और सिरफ जिसमें आपके सारे subjects जो हैं, वो cover हो रहे होंगे ठीक है, इसमें एक बार enroll करना आपको बता देते हैं, आप all courses में जाएंगी बिटा, K12 category में जाके, आप सबसे पहला, ये वाला batch जो है, I am talking about this ultimate question series, इसकी classes आज से स्टार्ट हो जाएंगी, Wi-Fi 4 9 code के साथ, जब आप apply करेंगे तो आपको maximum discounts मिल जाएंगे So, मिलते हैं बेटा, बहुत ही जल and tension मतलो, आपकी जो mark sheet है वो बहुत प्यारी प्यारी आएगी, अच्छे अच्छी आएगी pension लेने से कभी कुछ हुआ नहीं है किसी का तो नहीं तुम्हारा होने वाला, तो खुश रहो enjoy करो, यह जतना time है न यार उसको enjoy करो, ठी है, जब result आएगा फिर तब की तब देखेंगे, so see you all soon in the next video, till then stay tuned, bye bye take care